नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे Gelusil MPS के बारे में। Gelusil MPS original liquid sugar free mint Pfizer limited company द्वारा बनाया जाता है। ये मिंट फ्लेवर में आपको अवेलेबल है। इसके दो पैक साइजेस अवेलेबल है। एक 200 ml की ओरल लिक्विड की बोतल होती है जो कि करीब करीब एक सौ आठ रुपये के रुपये में आपको मिल जाएगी और दूसरी है 400 यानी कि 400 मिलीलीटर ओरल लिक्विड की बॉटल जो कि आपको एक सौ सत्तावन रुपये में मिल जाती है। Gelusil MPS में तीन एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है, Aluminium hydroxide, Dimethicone और Magnesium hydroxide. Aluminium hydroxide एक एंटासिड है जो पेट के एसिड में वृद्धि को बेअसर करता है। Dimethicone एक एंटीफ्लैटुलेंट है जो गैस को छोड़ने में मदद करता है। Magnesium hydroxide एक रेचक यानी कि एक लैक्सेटिव है जो आंतों में पानी को बढ़ाता है और पेट के एसिड को कम करता है। Gelusil MPS original liquid एक थेरेपेटिक पाचन दवा है जिसमें इंग्रेडिएंट्स का संतुलित मिश्रण होता है जो व्यापक रूप से एंट, एंटासिड के रूप में उपयोग किया जाता है जो अम्लता, सीने में जलन और गैस को गैस से तुरंत राहत देता है। ये शुगर फ्री भी है और आमतौर पर अच्छी तरह से टॉलरेट किया जाता है। तत्काल इफेक्ट के लिए पाँच से दस मिलीलीटर gelusil liquid को मुंह से लें, आमतौर पर भोजन के बाद और आवश्यकता अनुसार सोते समय। प्रिसाइज डोज के लिए 10 मिलीलीटर मापने वाली कैप लिक्विड बॉटल्स के साथ आती है। हर डोज से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाएं। दवा के चम्मच या फिर कप का उपयोग करके खुराक को ध्यान से मापें। घरेलू चम्मच का प्रयोग ना करें क्योंकि हो सकता है कि आपको सही खुराक ना मिले। सस्पेंशन को रेफ्रिजरेट करने से स्वाद में सुधार होता है। इसे फ्रीज़र में ना रखें, यानी कि इसको रेफ्रिजरेट नहीं करना है। ये दवा अन्य दवा जैसे कि digoxin, iron, pazopanib, tetracycline antibiotics, quinolone antibiotic जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन के साथ इंटरेक्ट कर सकती है, जिससे उन्हें आपके शरीर द्वारा पूरी तरह एब्जॉर्ब होने को होने में रोका जा सकता है। यदि एक सप्ताह तक gelusil का उपयोग करने के बाद भी आपके एसिडिटी की समस्याएं बनी रहती है या फिर बिगड़ जाती है, या यदि आपको लगता है कि आपको कोई गंभीर मेडिकल प्रॉब्लम है तो तुरंत मेडिकल हेल्प लें। इस दवा का उपयोग पेट में बहुत अधिक एसिड जैसे कि पेट खराब, सीने में जलन और एसिड अपच के लक्षणों के इलाज के लिए किया जाता है। इसका उपयोग अतिरिक्त गैस में लग, गैस के लक्षण जैसे कि डकार, सूजन और पेट या फिर आंतों में दबाव, असुविधा की भावनाओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है। Activated Dimethicone आंत में गैस के बुलबुले को तोड़ने में मदद करता है। लिक्विड एंटासिड आमतौर पर टैबलेट या फिर कैप्सूल की तुलना में तेज़ या फिर बेहतर काम करता है। ये दवा केवल पेट में मौजूद एसिड को ही कम करती है, ये एसिड उत्पादन को नहीं रोक सकता है। इसका उपयोग अकेले या फिर अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है जो एसिड उत्पादन के जो कि एसिड उत्पादन को कम करते हैं, जैसे कि H two blockers, एग्जाम्पल के रूप में सिमेटिडीन, रेनिटिडीन या फिर प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जिसका एग्जाम्पल ओमेप्राजोल है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स जानने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और Pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी इसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए अब हम जानते हैं gelusil के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। ये दवा मतली, कब्ज़, दस्त या सिर दर्द का कारण बन सकती है। यदि ये लक्षण बने रहते या फिर गंभीर हो जाते तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। इस दवा का उपयोग करने से कई लोगों पर गंभीर दुष्प्रभाव नहीं होते हैं। gelusil में मौजूद मैग्नीशियम दस्त का कारण बन सकता है। एंटासिड का उपयोग करना जिसमें इस प्रोडक्ट के साथ केवल Aluminium होता है, दस्त को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। इस प्रोडक्ट में Aluminium कब्ज़ पैदा कर सकता है। कब्ज़ को कम करने के लिए खूब सारे लिक्विड पदार्थ पिए और व्यायाम करें। Aluminium युक्त एंटासिड आंत में शरीर के एक महत्वपूर्ण रसायन फॉस्फेट से बंधते हैं। इससे फॉस्फेट का स्तर कम हो सकता है, खासकर यदि आप इस दवा का उपयोग बड़ी मात्रा में और लंबे समय तक करते हैं। अपने डॉक्टर को तुरंत बताएं यदि आपको लो फॉस्फेट के लक्षण हैं, जैसे कि भूख में कमी, असामान्य थकान, मांसपेशियों में कमजोरी। यदि आप इनमें से कोई भी दुर्लभ लेकिन बहुत गंभीर दुष्प्रभाव महसूस करते हैं, जैसे कि काला या फिर रुका हुआ मल, धीमी या फिर उथली सांसें, धीमी या फिर अनियमित दिल की धड़कन, मानसिक या फिर मनोदशा में बदलाव जैसे कि भ्रम होना, पेशाब करते वक्त दर्द होना, पेट में दर्द होना, कॉफ़ी के रंग की उल्टी होना। इस दवा की गंभीर एलर्जिक रिएक्शन बहुत ही दुर्लभ है। लेकिन अगर आपको दाने, खुजली, सूजन विशेषकर चेहरे, जीभ या गले की, चक्कर आना, सांस लेने में परेशानी होना, इन जैसी इन जैसे सिम्टम्स दिखाई देते हैं तो आइए आपकी एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। इसके लिए आप तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट लें। यदि आप बार बार शराब का सेवन करते हैं, आपको डिहाइड्रेशन है या फिर आप आपके लिए तरल पदार्थ प्रतिबंधित है, आपको किडनी की समस्या है जिसमें कि किडनी स्टोन इंक्लूडेड है, यदि आपको ये समस्याएं हैं तो आप अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। गर्भावस्था के दौरान इस दवा का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत हो। ये दवा स्तन के दूध में जा सकती है। स्तनपान करने से पहले अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। gelusil का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर Pharmacist को बताएं अगर आप कोई भी प्रिस्क्रिप्शन या फिर नॉन प्रिस्क्रिप्शन या हर्बल प्रोडक्ट्स का उपयोग कर रहे हैं, खासकर फॉस्फेट सप्लीमेंट जैसे कि potassium phosphate, sodium polystyrene sulphonate इत्यादि। एंटासिड कई अन्य दवाओं को एब्जॉर्ब करने में हस्तक्षेप कर सकता है। किसी अन्य दवा के साथ एंटासिड लेने से पहले अपने Pharmacist से जांच अवश्य कर लें। तो ये हो गई जानकारी gelusil के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप डॉक्सीसाइक्लिन के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करें। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.